इस वाला कैंडल ने ब्रेक किया है। अगर आप यहाँ पे एंट्री बनाते तो भैया देखो जी शेयर का प्राइस कितना ऊपर चला गया। ठीक है, हमने इससे पहले नहीं पता था कि शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा कि नहीं, यहाँ पे काफी देर तक नीचे गया। उसके बाद रोज सुबह सिर्फ एक मिनट में कैसे आप Intraday Trading के लिए स्टॉक्स को खोज सकते हो, स्टॉक्स को ढूंढ सकते हो, आज की इस वीडियो में हम इसी को सीखने वाले हैं। ठीक है, और बहुत ही स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो चलिए करते हैं इस पावरफुल वीडियो की शुरुआत। तो अगर आपको Intraday Trading के लिए स्टॉक्स को सिलेक्शन करना है ना, तो पहले आपको क्या करना है, आपको सुबह सवा नौ बजे ही गैप अप वाले स्टॉक्स को ढूंढना है। यानी कि हमारा इंडियन SHARE MARKET सुबह सवा नौ बजे खुलता है, ओपन होता है। तो इंडियन SHARE MARKET open होते ही आपको वैसे स्टॉक्स को ढूंढना है जिन स्टॉक्स में गैप अप ओपनिंग हुआ है। ठीक है, ये पहले आपको करना है। और ऐसे स्टॉक्स को आप कैसे ढूंढ सकते हो, कहां से ढूंढ सकते हो, वो भी बताऊंगा वीडियो में, एंड में सब कुछ बता दूंगा। ठीक है, तो पहला काम आपको क्या करना है, रोज सुबह सवा नौ बजे गैप अप वाले स्टॉक्स को ढूंढना है। पॉइंट नंबर वन क्लियर। उसके बाद आपको क्या करना है, पहला पांच मिनट का कैंडल का हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। जब आप गैप अप वाले स्टॉक्स को ढूंढ लोगे, उसके बाद उसमें से किसी एक स्टॉक को सिलेक्शन करना है और उसमें पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। जैसे ही पांच मिनट का कैंडल बन जाएगा, उसके बाद उस कैंडल का जो हाई पॉइंट और लो पॉइंट है उसको मार्क कर लेना है। ठीक है, अभी मैं आपको थ्योरी समझा रहा हूँ, वीडियो में आगे प्रैक्टिकली भी चार्ट में करके भी दिखाऊंगा लाइव, इसलिए आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ओके, पहले आपको सुबह सवा नौ बजे गैप अप वाले स्टॉक्स को ढूंढना है। उसके बाद पहला पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। पांच मिनट का कैंडल बन जाएगा, उस कैंडल का हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। पॉइंट नंबर टू क्लियर। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, दो इंडिकेटर को प्लॉट करना है। कौन सा दो इंडिकेटर को प्लॉट करना है, पहला वीवेप, दूसरा सेवन पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को चार्ट में लगाना है। कैसे लगाना है सब कुछ बताऊंगा। ठीक है, दो इंडिकेटर को प्लॉट करना है। उसके बाद चौथा काम क्या करना है, अगर पहला पांच मिनट का कैंडल का हाई ब्रेक हुआ तो वहां पर स्ट्रेटेजी बन सकता है। इसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको सुबह सवा नौ बजे वैसे स्टॉक को ढूंढना है जिन स्टॉक में गैप अप ओपनिंग हुआ हो। इन स्टॉक को आप कैसे ढूंढ सकते हो वो भी बताऊंगा। ठीक है, तो पहला काम क्या था, गैप अप वाले स्टॉक को ढूंढना था, हमारा काम कंप्लीट। उसके बाद आपको कोई भी एक स्टॉक को सिलेक्ट कर लेना है और पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। कितना मिनट का, पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। जैसे ही वो पांच मिनट का कैंडल बन जाएगा, पांच मिनट का मान लेते हैं ये कैंडल बन गया, उसके बाद क्या है कि वो पांच मिनट का कैंडल का जो हाई और लो पॉइंट है उसको मार्क कर लेना है। ये जो पांच मिनट का कैंडल है उसका हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। पॉइंट नंबर टू क्लियर। उसके बाद क्या करना है कि वीवेप और सेवन पीरियड का जो मूविंग एवरेज है, ये दोनों जो इंडिकेटर है वो हमें चार्ट में प्लॉट करना है। कैसे प्लॉट करना है सब कुछ लाइव करके दिखाऊंगा। यहाँ पे थोड़ा सा थ्योरी समझ लेते हैं। तो पहले तो सवा नौ बजे गैप अप वाले स्टॉक को ढूंढना है।
उसके बाद पाँच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। जैसे ही पाँच मिनट का कैंडल बन जाएगा उसके बाद उस कैंडल का हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। दूसरा काम भी कंप्लीट। तीसरा काम क्या करना है, ये दोनों इंडिकेटर को चार्ट में प्लॉट करना है, ठीक है। चार्ट में कैसे प्लॉट करना है वो तो बताऊंगा, यहाँ पे थोड़ा सा बेसिक समझा देता हूँ, थ्योरी समझा देता हूँ। तो मान लेते हैं ये वाला जो लाइन है ये भी वेव का लाइन है। कौन सा लाइन है? ये वाला ब्लू वाला जो लाइन है ये वी वेव का लाइन है, और यहाँ पे मैं ग्रीन कलर का लाइन दे देता हूँ। ये मान लेते हैं कि ये कौन सा इंडिकेटर है, सेवन पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये सेवन ई एम ए है। ध्यान से समझना, थोड़ा सा टेक्निकल है, आप कॉन्सेंट्रेट दे के समझोगे तो समझ जाओगे, ठीक है। यहाँ पे पहले तो हाई और लो हमने कैंडल का मार्क कर लिया, उसके बाद दोनों इंडिकेटर को हमने प्लॉट कर दिया, भी वेव और सेवन ई एम ए। मान लेते हैं ब्लू वाला भी वेव है और ग्रीन वाला सेवन ई एम ए है, ठीक है। ये हमने मान मान लिया, बाद में चार्ट में देखोगे तो समझ जाओगे। अब यहाँ पे स्ट्रेटेजी क्या है उसको समझते हैं। देखिए, अगर ये जो हमारा ब्लू वाला भी वेव का लाइन है, ठीक है, अगर ये ब्लू वाला भी वेव का जो लाइन है ये हमारे पहला वाला कैंडल का बीच में से काट के जाता है, पहला जो पांच मिनट का कैंडल बना उस कैंडल का बीच में से भी वेव का लाइन जाता है पहला, उसके बाद जो सेवन पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो भी वेव के लाइन के नीचे की तरफ बनता है। ध्यान से समझना, पहले भी वेव हम जब हाँ, भी वेव और सेवन ई एम ए दोनों जब लगा देंगे तो पहले हमें देखना है कि क्या भी वेव का लाइन पहले वाला कैंडल का बीच में से जा रहा है, अच्छा बीच में से जा रहा है, सही है। उसके बाद हमें देखना है कि जो सेवन ई एम ए का लाइन है क्या वो भी वेव के लाइन के नीचे की तरफ है। दोनों इंडिकेशन अगर मिल जाता है। तीसरा एक और काम करना है, तीसरा क्या काम करना है कि अगर पहला पांच मिनट का कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो वहां पर स्ट्रैटेजी बन सकता है। ये दोनों स्ट्रैटेजी अगर हो जाता है उसके बाद तीसरा एक और बार हमें कंफर्मेशन लेना है कि पहला वाला जो पांच मिनट का कैंडल है उसका अगर हाई ब्रेक हो जाता है, मान लेते हैं पहला जो पांच मिनट का कैंडल बना हाई और लो तो हमने मार्क कर लिया, अगर हाई पहले वाला कैंडल का हाई ब्रेक हो जाता है और ये दोनों इंडिकेटर भी सही काम करता है जो मैंने आपको बताया, तो काफी ज्यादा चांसेस है कि उसके बाद शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा। आपको उतना समझ में नहीं आया होगा तो चलिए अब मैं लाइव चार्ट में दिखाता हूं कि कैसे ये सारा स्ट्रैटेजी लाइव मार्केट में काम करता है, ठीक है। उससे पहले Trading करने के लिए आपके पास एक अच्छा डीमेट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी, तो कुछ अच्छे अच्छे ब्रोकर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, वो हमारा एफिलिएट लिंक है, तो वहां से आप बिल्कुल फ्री में अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा सकते हो। और अगर आपको Intraday Trading के बारे में कुछ भी नहीं पता ना, तो आप हमारे चैनल पर जाओ, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाओ, Intraday Trading का जो प्लेलिस्ट है उसका हर एक वीडियो को देख लो, आप भी Intraday Trading को बेसिक से लेकर एडवांस तक सीख जाओगे, ठीक है। तो Intraday Trading का कुछ नहीं पता तो चैनल को विजिट कर सकते हो। चलिए अब हम लोग लाइव इस स्ट्रैटेजी को सीखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ट्रेडिंग व्यू के वेबसाइट में आ चुके हैं। अब पहले हमें कौन सा काम करना था, सबसे पहला वाला पॉइंट क्या था कि हमें वैसे स्टॉक्स को ढूंढना था जिन स्टॉक्स में गैप अप ओपनिंग हुआ है, ठीक है। ऐसे स्टॉक्स को आप कैसे कहां पर ढूंढ सकते हो बताऊंगा। फिलहाल के लिए ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें आज का दिन गैप अप ओपनिंग हुआ है, मुंजल ऑटो इंडस्ट्रीज।
इस स्टॉक को हमने सर्च कर लिया, ठीक है। अब ऐसे स्टॉक्स को कैसे ढूंढ सकते हो बताऊंगा, और हाँ जो भी कंपनी का यहाँ पे चार्ट लेके आपको समझाऊंगा, चार्ट में समझाऊंगा, कोई भी कंपनी आपको हमारे तरफ से बाई सेल का रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ये एक ऐसा कंपनी था जिसमें आज का दिन गैप अप ओपनिंग हुआ है। अब यहाँ पे सबसे ज्यादा समझने वाली बात क्या है कि हम Intraday Trading कौन से मिनट के टाइम फ्रेम में करते हैं, डेफिनेटली पांच मिनट या फिर पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो टाइम फ्रेम है ना, यहाँ पे आपको पांच मिनट ही रहने, रहने देना है, क्योंकि ये वाला स्ट्रेटेजी पांच मिनट में ज्यादा बेहतर काम करता है, ठीक है। तो पांच मिनट आपको रहने देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अच्छा खासा आज का दिन गैप अप ओपनिंग हुआ था, पहला काम हमारा कंप्लीट, ओके। उसके बाद सेकेंड काम क्या करना था कि पहला जो पांच मिनट का कैंडल है उसका हाई पॉइंट और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। उसको कैसे किया जाता है यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको जाना है और हॉरिजॉन्टल जो लाइन है ना, ये देखो जी हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो इस पॉइंट का जो हाई पॉइंट है, ये वाला हाई पॉइंट है, और फिर से जाना है और लो पॉइंट को आपको मार्क कर लेना है। यहाँ पे जाना है, फिर से हॉरिजॉन्टल लाइन को क्लिक कर लेना है और इस कैंडल का जो लो पॉइंट है आपको मार्क कर लेना है। ये देखो जी, पहले हमने क्या किया, पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट किया, पॉइंट नंबर वन क्लियर। उसके बाद क्या करना है, इस कैंडल का हाई पॉइंट और लो पॉइंट को हमने मार्क कर लिया, ठीक है। तीसरा काम क्या करना था कि हमें दो इंडिकेटर को प्लॉट करना है, पहला वीवैप, दूसरा सेवन पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। वो दोनों को कैसे किया जाता है आइए समझते हैं। सबसे पहले आपको जाना है इंडिकेटर वाले सेक्शन में, क्योंकि यहां जाओगे तो ही आप अलग अलग इंडिकेटर को प्लॉट कर पाओगे, ठीक है। यहां जाने के बाद आपको वीवैप सर्च करना है, वी डब्ल्यू ए पी, ठीक है। यहाँ पे देखिए वॉल्यूम वेटेज एवरेज प्राइस आ गया ना, इसमें आपको क्लिक कर देना है। दूसरा एक और इंडिकेटर है ईएमए, आपको लिखकर सर्च कर देना है। यहाँ पे देखो जी आ गया मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ये आ गया ना, इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो चार्ट में हमने दो इंडिकेटर को लगा दिया है। अब यहाँ पे इतना सारा लाइन देखने के बाद आपका दिमाग हो गया होगा खराब। आप बोलोगे कि भैया ये तो ये करना तो मेरे बस का बात नहीं है। तो मेरे भाई मैं हूं ना, आसान भाषा में समझाना मेरा काम है। तो आपको ये सारा चीज देखकर घबराना बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिंपली पहला जो वी वेब वाला जो हमने इंडिकेटर लगाया उसका सेटिंग में चेंज कर देना है, तो इतना सारा जो जबड़ा दिख रहा है ना सब क्लियर हो जाएगा। से यहाँ पे आपको सेटिंग वाले आइकॉन में क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टाइल वाले सेक्शन में जाना है और ये जो अपर बैंड लोअर बैंड है ना, इसको आपको रिमूव कर देना है। सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, रिमूव हो जाएगा। और जो ओनली वीवैप है उसको रहने देना है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा कलर वगैरह चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। इसको हम लोग ब्लू कलर कर देते हैं और थिकनेस को थोड़ा सा मोटा कर देते हैं, ठीक है, ताकि सही से दिख पाए। तो आपको क्या करना है, सारे जो टिक मार्क होगा उसको रिमूव कर देना है, ओनली वीवैप को रहने देना है, ओके कर देना है, पॉइंट नंबर वन क्लियर। उसके बाद क्या करना है, ईएमए को जो हमने लगाया ये बाय डिफॉल्ट नाइन ईएमए होगा, यहाँ पे देखिए नाइन होगा, इसको हमें सेवन कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको नाइन को कट कर देना है, नाइन को कट, कट कर देने के बाद यहाँ पे आपको सेवन कर देना है। सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, एक सेकेंड में डिलीट हो गया था गलती से। यहाँ पे सेटिंग में जाना है, यहाँ पे नाइन के जगह सेवन कर देना है, ठीक है। सेवन हमने कर दिया। उसके बाद स्टाइल में जाना है, स्टाइल में जाने के बाद यहाँ पे इसका भी ये इसका भी कलर ब्लू में है, तो दोनों ब्लू में हो जाएगा तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इसका कलर हम लोग ग्रीन कर देते हैं और इसको थोड़ा सा मोटा बना देते हैं, बस इतना ही करना है। पहले हमें इनपुट में जाने के बाद नाइन के जगह सेवन कर देना है, स्टाइल में जाने के बाद ग्रीन के ब्लू के जगह ग्रीन कर देना है, थोड़ा सा मोटा कर देना है, ओके कर देना है। ये देखो जी लग गया, ओके। अब ब्लू वाला जो लाइन है ये हमारा वी वेव का लाइन है, ग्रीन वाला जो लाइन है ये हमारा सेवन पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। बस इतना कर लिया ना भाई, आपने बहुत कुछ कर लिया, ठीक है। अब हम लोग स्ट्रैटेजी को बनाएंगे, कैसे स्ट्रैटेजी को बनाएंगे वो तो हम लोग आगे सीखेंगे ही, लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अब तक अच्छा लग रहा है ना तो वीडियो को लाइक कर देना, प्यारा सा कमेंट कर देना। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले हमें क्या काम करना था, हमें गैप अप वाले स्टॉक को ढूंढना था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्टॉक अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग हुआ है, तो पहला काम हमारा कंप्लीट, ठीक है। ऐसे स्टॉक्स को आप कैसे कहां पर ढूंढ सकते हो बताऊंगा मैं आगे। तो पहला काम हमारा कंप्लीट, यहाँ पे ये स्टॉक अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग हुआ था, ओके। दूसरा काम हमें क्या करना था कि पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पांच मिनट का ये कैंडल बन गया है, दूसरा काम भी कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, पांच मिनट का जब कैंडल बन जाएगा तो उस कैंडल का जो हाई पॉइंट है और उस कैंडल का जो लो पॉइंट है वो हमें मार्क कर लेना है। तो वो भी हमने कर लिया है, यानी कि सुबह सवा नौ बजे गैप अप वाले स्टॉक को ढूंढना है और सुबह नौ बज के बीस मिनट तक पांच मिनट का कैंडल बनने का वेट करना है। नौ बज के बीस मिनट तक ये कैंडल बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे ही तैयार हो जाएगा तो उस, उस कैंडल का हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। तीसरा पॉइंट भी क्लियर, ठीक है। जब ये तीनों चीज आप कर लोगे तो तीन स्ट्रैटेजी आपको अप्लाई करना है। क्या तीन स्ट्रैटेजी अप्लाई करना है? पहले तो आपको वी वेव को प्लॉट करना है। वी वेव को यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू वाला जो लाइन है ये वी वेव का लाइन है। कैसे प्लॉट करना है, क्या सेटिंग करना है, सब कुछ बता दिया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, सेवन ई एम ए को प्लॉट करना है। सेवन ई एम ए ये ग्रीन वाला जो लाइन है ये सेवन ई एम ए का लाइन है, ये भी कंप्लीट हमने लगा लिया है। अब क्या करना है, तीन चीज हमें देखना है। पहले तो देखना है कि क्या हमारा ये जो वी वेव का लाइन है, ये ब्लू वाला वी वेव का लाइन है, तीन चीज देखना है। पहले हमें देखना है कि ये क्या ये वी वेव का लाइन पहले वाला कैंडल का बीच में से जा रहा है। अगर बीच में से जा रहा है तो पहला काम कंप्लीट। दूसरा क्या करना है, उसके बाद देखना है कि क्या सेवन ई एम ए का जो लाइन है क्या वो वी वेव के लाइन के नीचे बना है। अगर नीचे भी बन जाता है तो दूसरा काम भी कंप्लीट। दो चीज हमने देख लिया। तीसरा क्या देखना है, तीसरे में हमें क्या देखना है कि पहले वाला जो पांच मिनट का हमारा कैंडल था उस कैंडल का जो हाई पॉइंट है उस हाई पॉइंट को कोई कैंडल ब्रेक कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पहले वाला पांच मिनट का जो हाई पॉइंट था ये हाई पॉइंट था, इस हाई पॉइंट को भी इस कैंडल ने ब्रेक किया है। तो जब ये तीनों इंडिकेशन फुलफिल हो जाता है, पहले तो वी वेव लाइन बीच से जाना चाहिए वो भी हुआ, उसके बाद सेवन ई एम ए का लाइन वी वेव के नीचे बनना चाहिए वो भी हुआ, उसके बाद हमें देखना है कि हाई पॉइंट को कोई कैंडल ब्रेक कर रहा है कि नहीं वो भी हुआ। तो जब ये तीनों इंडिकेशन मिल जाता है तो यहां पे आपका एंट्री बन सकता है।
और अगर आप यहाँ पे एंट्री बनाते हो तो काफी ज्यादा चांसेस है कि शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एंट्री बन सकता है। और बात अगर स्टॉप लॉस की हो तो पहले वाला जो कैंडल है उस कैंडल का जो लो का थोड़ा सा नीचे आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। और अगर टारगेट की बात हो तो आप one is to two, one is to three का भी टारगेट रख सकते हो, या फिर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी यूज कर सकते हो, ठीक है ना। ये आशा करता हूं आपको समझ में आया। दूसरा एक और स्टॉक में हम लोग ट्राई करके देख, देखते हैं तो आपका और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। दूसरा कोई स्टॉक में हम लोग ट्राई करके देखते हैं। यहाँ पे हम लोग एक और स्टॉक को सर्च करते हैं जिस स्टॉक का नाम है आ, सेट इंडस्ट्रीज, ठीक है। यहाँ पे मैंने इस स्टॉक पे क्लिक कर दिया। इस स्टॉक में भी आज का दिन अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग हुआ था। फिर से डिस्क्लेमर दे देता हूं कि कोई भी स्टॉक आपको हमारे तरफ से बाई सेल का रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस वाला शेयर में भी आज का दिन अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग हुआ है, ठीक है। तो पहला काम कंप्लीट। दूसरा काम क्या करना है कि पहला पांच मिनट का कैंडल का हाई और लो पॉइंट को मार्क कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, दो इंडिकेटर को लगाना है, पहला वी वेव को लगाना है, दूसरा सेवन ई एम ए को लगाना है। दोनों लगा हुआ है, ब्लू वाला वी वेव का लाइन है, ग्रीन वाला सेवन ई एम ए का लाइन है, तो दोनों लगा हुआ है, ठीक है। तो चलिए प्रैक्टिकली थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे प्लॉट कर लेते हैं, प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन को लेना है और यहाँ पे हाई पॉइंट को मार्क कर लेना है, और फिर से हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे आपको लेना है और लो पॉइंट को इस कैंडल का मार्क कर लेना है, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, हाँ जी हो गया। ये देखो जी, पहला वाला पांच मिनट का कैंडल में हमने हाई पॉइंट और लो पॉइंट को मार्क कर लिया है, ओके। उसके बाद हमें क्या करना है, दोनों इंडिकेटर को लगाया लगाना है। दोनों इंडिकेटर ऑलरेडी लगा हुआ है, तो हमें क्या देखना है कि क्या पहला वाला कैंडल का बीच में से वी वेव का लाइन जा रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ब्लू वाला लाइन है ये वी वेव का लाइन बीच में से जा गया है। तो पहला काम हमारा कंप्लीट। तीन चीजें देखना है, ठीक है, पहला काम कंप्लीट। उसके बाद देखना है कि क्या वी वेव के लाइन के नीचे सेवन ई एम ए का लाइन है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू वाला लाइन के नीचे ही सेवन ई एम ए का लाइन है, तो दूसरा काम भी हमारा कंप्लीट कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद क्या देखना है कि क्या जो पांच मिनट का पहला वाला कैंडल है उस कैंडल का हाई को कि कोई कैंडल ब्रेक कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किसी कैंडल ने हाई ब्रेक नहीं किया है, हमें और थोड़ा आगे देखना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं इसको छोटा कर देता हूं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये पहले वाला जो कैंडल बना है पांच मिनट का, इस कैंडल का हाई को ये वाला कैंडल ने ब्रेक किया है। अब ये वाला कैंडल ने ब्रेक किया है और बाकी वी वेव और सेवन ई एम ए का जो स्ट्रेटेजी था वो भी हमारा काम किया। अब आप देख सकते हो इस वाला कैंडल ने ब्रेक किया है। अगर आप यहाँ पे एंट्री बनाते तो भैया देखो जी शेयर का प्राइस कितना ऊपर चला गया, ठीक है। हमने इससे पहले नहीं पता था कि शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा कि नहीं, यहाँ पे काफी देर तक नीचे गया। उसके बाद जैसे ही पहले वाला कैंडल का हाई ब्रेक हुआ, ब्रेक होते ही शेयर का प्राइस ऊपर चला गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एंट्री बन सकता था। और बात अगर स्टॉप लॉस की हो तो पहला वाला जो कैंडल है उसका लो का थोड़ा सा नीचे आपका स्टॉप लॉस बन सकता है, ठीक है। तो इसी सिंपल स्ट्रेटेजी से आप Intraday Trading के लिए स्ट्रेटेजी बना सकते हो, पैसा कमा सकते हो। लेकिन फिर से आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि कोई भी स्ट्रेटेजी बार-बार काम नहीं करता है। मैंने तो आपको जो जो स्ट्रेटेजी काम किया, जो जो शेयर में काम किया, वही लाइव एग्जांपल दिखाया। ऐसा काफ़ी सारा शेयर है जिसमें ये स्ट्रेटेजी काम नहीं करता है, इसीलिए कोई भी स्ट्रेटेजी पर आपको आग बंद करके विश्वास नहीं करना है, आपको पेपर ट्रेड करके देखना है, डायरेक्ट पैसा नहीं लगाना है, ठीक है। अब यहाँ तक तो आपने ये समझ लिया कि क्या स्ट्रैटेजी है, कैसे स्टॉक को सिलेक्शन किया जाता है, आपने सब कुछ समझ लिया। अब हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आखिर हम सुबह सवा नौ बजे ही कैसे उन स्टॉक्स को ढूंढ पाएंगे जिन स्टॉक में गैप अप ओपनिंग हुआ है। तो अगर आपको गैप अप वाले स्टॉक्स को ढूंढना है ना, तो आपको सुबह सवा नौ बजे ही गूगल पे जाना है और गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च करना है गैप अप स्टॉक्स, ठीक है। ये काम आपको सुबह सवा नौ बजे ही, यानी कि जब मार्केट ओपन होता है उसी टाइम आपको गैप अप स्टॉक स्क्रीनर ये आपको सर्च कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो यहाँ पे चार्ट लिंक का वेबसाइट आ जाएगा। क्लियर कर दूं कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल भी नहीं है, मैं पर्सनली इस वेबसाइट का यूज करता हूं। तो आपको सुबह सवा नौ बजे गूगल पे सर्च करना है गैप अप स्टॉक, उसके बाद कोई भी वेबसाइट में आप क्लिक कर सकते हो। मैं पर्सनली चार्ट लिंक का वेबसाइट पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो सवा नौ बजे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये वेबसाइट बता देगा कि ऐसा कौन सा कौन सा स्टॉक है, कौन सा कौन सा शेयर है जिसमें आज का दिन गैप अप गैप अप ओपनिंग हुआ है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग में टाइम ले रहा है, यहाँ पे पूरा लिस्ट बता देगा कि कौन सा कौन सा स्टॉक में आज का दिन गैप अप ओपनिंग हुआ है, तो यहां से आप उन स्टॉक को ढूंढ पाओगे, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे दूसरा आ गया, तो यहाँ पे आप ये देखो जी काफी सारा कंपनी आ, आ गया, यहाँ से आप उन स्टॉक को ढूंढ पाओगे जिन स्टॉक में गैप अप ओपनिंग हुआ है। तो जैसे ही यहाँ पे स्टॉक का नाम आ जाएगा उसके बाद जो जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको समझाया वो स्ट्रेटेजी को आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप स्टॉक को फाइंड कर सकते हो। सुबह सवा नौ बजे आपको करना है, लेट नहीं करना है, सवा नौ बजे करना है, स्टॉक का लिस्ट आपको आ जाएगा। उसके बाद आपको पाँच मिनट का वेट करना है, पाँच मिनट का कैंडल जैसे ही बन जाएगा उसके बाद तो स्ट्रेटेजी जो बताया वो कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद एक डिस्क्लेमर दे दूं कि बार-बार कोई भी स्ट्रेटेजी सही नहीं होता है, इसीलिए आपको पेपर ट्रेड करके देखना है। किसी पर भी कोई भी यूट्यूबर पर आपको आंख बंद करके विश्वास नहीं करना है। इनफैक्ट मुझे भी आंख बंद करके आपको विश्वास नहीं करना है। आपको खुद जब तक कॉन्फिडेंस नहीं आता है तब तक आपको शेयर बाजार में पैसा नहीं लगाना है, ओके। और अगर आप शेयर बाजार में इन्वेस्टिंग भी करते हो ना, अगर आप अच्छे अच्छे स्टॉक्स को ढूंढना चाहते हो जो स्टॉक आने वाले समय में अच्छा खासा रिटर्न दे, तो इन स्टॉक को कैसे ढूंढा जाता है उसके लिए मैंने काफी सारा स्ट्रैटेजी बताया है अपने चैनल पर। उन स्ट्रैटेजीज का अगर आपको वीडियो देखना है तो यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो। और हाँ, डीमेट अकाउंट नहीं है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके बता देना। Thank you so much.